हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं lauki ki barfi, वो भी बिना किसी झंझट के। हम यहाँ पे मावा, चाशनी कुछ भी यूज़ में नहीं लेंगे और बहुत ही आसानी से मिनटों में lauki ki barfi तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आइए lauki ki barfi बनाना स्टार्ट करते हैं। lauki ki barfi बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है डेढ़ किलो लौकी, धो के रखी है, कट करके रखी है। सबसे पहले हम इसको छील लेंगे। जैसे आलू छीलते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें लौकी को छील लेना है। एक चीज़ का ध्यान रखें, lauki ki barfi बनाने के लिए आप लौकी कच्ची ही लेके आएँ, लौकी पकी हुई नहीं हो। लौकी को हमने बहुत ही आसानी से छील लिया है। अब सबसे पहले हम लौकी के इस तरह से पीस कर लेंगे, इसको बीच में से कट कर लेंगे। अब जो बीच वाला पार्ट है जिसमें बीज आते हैं, इस पार्ट को हम लौकी से अलग कर देंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम सारी लौकी को तैयार कर लेंगे। देखिए, सभी लौकी को हमने इस तरह से तैयार कर लिया है, बीज का पार्ट हटा दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें लौकी को कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करने के लिए हम इस तरह से कद्दूकस ले रहे हैं। हमें बहुत ज़्यादा मोटा कद्दूकस नहीं करना है, जो मीडियम वाला साइज़ होता है कद्दूकस करने के लिए, उससे हमें लौकी को कद्दूकस कर लेना है। सभी लौकी को इसी तरह से कद्दूकस कर लेंगे ताकि देखिए ऐसे पतले पतले लच्छे बनके तैयार हो जाएंगे। लौकी को हमने कद्दूकस कर लिया है। देखिए कितने बढ़िया से लौकी कद्दूकस हुई है और कितनी जूसी लौकी है। अब हम सबसे पहले लौकी का जूस निकाल लेंगे। हमने यहाँ पे लिया है एक बाउल और इसमें लगा देंगे हम एक सूती कपड़ा। थोड़ी थोड़ी लौकी करके हम बाउल में डाल देंगे, ज़्यादा एक साथ नहीं डालनी है। देखिए कितना आसान तरीका है लौकी का जूस निकालने का। इसको इस तरह से टाइट करके और गोल गोल घुमाएंगे और ये देखिए लौकी का जूस सारा लौकी से बाहर आ जाएगा। अच्छे से टाइट करके दबाएं ताकि लौकी बिल्कुल ड्राई हो जाए। इससे क्या होगा कि एक तो लौकी ड्राई हो जाएगी और दूसरा थोड़ा बहुत जो लौकी में कड़वापन होता है वो भी निकल जाएगा। देखिए लौकी कितने अच्छे से ड्राई हो चुकी है, कितना बढ़िया लौकी का लड्डू बनके तैयार हो गया है, बिल्कुल खुल गई है। इसी तरह से हम सारी लौकी को तैयार कर लेंगे। lauki ki barfi बनाने के लिए लौकी बिल्कुल तैयार है। देखिए बहुत अच्छे से ड्राई हो चुकी है।
और बहुत अच्छे से इसके लच्छे तैयार हो चुके हैं। लौकी में से जो जूस निकला था वो भी हम आपको बता देते हैं, इसको फेंकना नहीं है। अगर आप लौकी का जूस पीते हैं तो आप इसको यूज़ में ले सकते हैं, वरना आप किसी भी सब्जी की ग्रेवी बनाने के काम में या आटा लगाने के काम में जूस को यूज़ में ले सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है। आइए अब हम फटाफट से lauki ki barfi बनाना स्टार्ट करते हैं। barfi बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक पैन और पैन में हम डाल देंगे सबसे पहले दो चम्मच देसी घी। घी गर्म हो चुका है। barfi के लिए तैयार की हुई लौकी को हम पैन में डाल देंगे। एक चीज और आपको हम बताना चाहते हैं, हमने लौकी को कद्दूकस करके जब इसका जूस निकाल दिया तो वजन में लौकी बहुत ही कम हो गई, क्योंकि छिलके निकल गए और जूस भी निकल गया और अंदर का जो बीज वाला पार्ट होता है वो भी निकल गया। तो लौकी लगभग 700 ग्राम के आसपास रह गई है। तो अब हमें इसी मेजरमेंट से barfi बनानी है। घी में अच्छी तरह से लौकी को फ्राई कर लेंगे। lauki ki barfi जितनी खाने में टेस्टी होती है, इतनी बनाने में इजी भी है और आप इसको झटपट तैयार कर सकते हैं। हेल्दी तो है ही, क्योंकि लौकी बहुत ही हेल्दी होती है। और इसको बनाने के लिए जो हम सामान आज यूज़ में लेंगे वो सभी आपके घर में अवेलेबल होगा। lauki ki barfi बनाने के लिए जो सामान यूज़ में आता है वो मोस्टली घर में मिल जाता है, इसलिए हमने आज lauki ki barfi बनाई है। आप दिवाली पे lauki ki barfi बनाएं, बहुत ही आसानी से बनके तैयार होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप इसको लंबे टाइम तक स्टोर भी कर सकते हैं, टेन टू फिफ्टीन डेज। घी के अंदर लौकी को हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम लिड लगा देंगे और लौकी को मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। लौकी को हमने पकने के लिए रख दिया है। आइए तब तक नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। इसके लिए हमने लिया है एक ग्राइंडिंग जार। इसमें हम डाल देंगे एक गिलास दूध। दूध फुल क्रीम है, गरम किया हुआ है। गरम करके हमने इसको रूम टेम्परेचर पर ले लिया है और जो दूध की मलाई थी वो भी दूध में ही है। दूध को हम जार में डाल देंगे। अब हम डाल रहे हैं चीनी। यहाँ पे हम लगभग छः से सात चम्मच चीनी डाल देंगे। हमने यहाँ पे सात चम्मच चीनी डाल दी है। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पर लिया है आधा कटोरी नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा भी हम दूध में डाल देंगे। अगर चम्मच से देखें तो ये लगभग पाँच से छः चम्मच है। अब हम ले रहे हैं आधा कप काजू। काजू को भी हम दूध में डाल देंगे। ये भी लगभग छः चम्मच के आसपास हैं। हमने यहाँ पे लिए हैं इलायची के दाने। चार पांच इलायची के दाने निकाल लेंगे और इसको भी हम जार में डाल देंगे। लिड लगा लेंगे और सभी चीज़ों का फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए सभी चीज़ों को हमने कितने अच्छे से तैयार कर लिया है, एकदम फाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया है। आइए अब वापस लौकी के पास चलते हैं। देखिए लौकी कितने बढ़िया से पक चुकी है, काफ़ी सॉफ्ट हो गई है, क्वांटिटी में कम भी हो गई है। एक बार लौकी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जो हमने काजू और नारियल के बुरादे वाला दूध तैयार करके रखा है उसको अब हम लौकी में डाल देंगे।
सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए, दूध में लौकी को बहुत अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और काफ़ी सॉफ्ट लग रही है, काफ़ी फ्लफ़ी लग रही है। अभी हम इसको इसी तरह से पकने देंगे। लौकी जूसी हो जाएगी और सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लेगी, तब तक हम इसको इसी तरह से पका लेंगे। अगर आप lauki ki barfi में शुगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कंडेंस मिल्क भी यूज़ में ले सकते हैं। गैस के फ्लेम को मीडियम लो कर देंगे और लौकी को इसी तरह से पकने देंगे। बीच बीच में ध्यान रखें कि लौकी को चलाते रहें, नहीं तो जो दूध है ये नीचे लगने लग जाएगा। देखिए, देखते ही देखते lauki ki barfi के लिए जो हम मिक्स तैयार कर रहे हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। कुछ ही देर में पैन को छोड़ने लगेगा। इस स्टेज पर आप मीठा टेस्ट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको मीठा कम लगता है तो आप इसमें दो से तीन चम्मच मीठा और ऐड कर सकते हैं। barfi बनाने के लिए मिक्स काफ़ी गाढ़ा हो गया है। देखिए, पैन भी छोड़ने लग गया है। अगर आप इसको इसी कलर में रखना चाहते हैं, barfi को ओरिजिनल कलर में रखना चाहते हैं, तो आप इसमें फूड कलर ना डालें। हम यहाँ पे डाल रहे हैं ग्रीन फूड कलर। बहुत ज़्यादा कलर हमें नहीं डालना है। तीन से चार ड्रॉप हमने कलर की डाली है। इससे बिल्कुल मार्केट वाला कलर आ जाएगा। जो मार्केट में घी की barfi मिलती है उसका जो कलर होता है बिल्कुल उसी तरह से हमारी barfi का कलर आ जाएगा। कलर को भी बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देखिए, lauki ki barfi का बिल्कुल लौकी जैसा ही कलर हमने कर लिया है। जिस कलर में लौकी होती है वैसा ही हमने फूड कलर डाल के कलर कर लिया है और ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। अभी हमें तीन से चार मिनट मिक्स को इसी तरह से पका लेना है ताकि थोड़ा सा भुन भी जाए। lauki ki barfi को हम 10 से 15 दिन स्टोर करके रख सकते हैं। उसका कारण ये है कि हमने इसमें मावा नहीं डाला है। मावा डालने से मिठाई जल्दी ख़राब हो जाती है। देखिए, barfi बनाने के लिए मिक्स बिल्कुल रेडी हो चुका है। पैन भी छोड़ने लग गया है। अगर आप चाहें तो इसको अभी एक दो मिनट और भून सकते हैं, क्योंकि जब लौकी बहुत अच्छे से भुन जाती है तो घी भी रिलीज़ हो जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। देखिए, सभी तरफ से पैन छोड़ दिया है। अभी हम इसको एक से दो मिनट और भून लेंगे। अब हम गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे हमें भून लेना है। देखिए, barfi बनाने के लिए मिक्स बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब बहुत अच्छी तरह से भुन भी चुका है। कलर भी बहुत बढ़िया आ गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और फटाफट से barfi को जमा देंगे। barfi को जमाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक थाली, किनारे की थाली है। इसमें हमने घी लगा दिया है। अब हम barfi के मिक्स को थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे और थाली में फैला देंगे। ये देखिए, इस तरह से स्पैचुला की सहायता से फैला देंगे और एक सा कर देंगे।
देखिए कितनी आसानी से हमने lauki ki barfi को बना करके तैयार कर लिया है। लुकिंग में बहुत ही बढ़िया लग रही है। अब आप जैसे भी चाहें वैसे गार्निश कर सकते हैं। गार्निश करने के लिए अगर आप बर्क यूज़ में लेना चाहते हैं तो जो चांदी का बर्क मिठाइयों पे लगाने वाला आता है वो आप यूज़ में ले सकते हैं। पर हम चांदी की बर्क से मिठाई को गार्निश नहीं कर रहे हैं, हम गार्निश करने के लिए ले रहे हैं dry fruits. इसमें हमने लिए हैं बादाम की कतरन। बादाम की कतरन हमने डाल दी है। अब हम डाल देंगे कटे हुए पिस्ता। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप जिस भी चीज़ से गार्निश करना चाहें कर सकते हैं। अगर आप नारियल का बुरादा डालना चाहते हैं तो नारियल के बुरादे से भी आप गार्निश कर सकते हैं। स्पैचुला से dry fruits को हम थोड़ा सा दबा देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको barfi बहुत अच्छी तरह से जमानी है तो आप barfi को ओवरनाइट के लिए सेट होने के लिए रख दें। और अगर आप जैसे कलाकंद होता है थोड़ा सॉफ्ट उस तरीके से रखना चाहते हैं तो भी आप चार से पाँच घंटे barfi को ठंडा होने दें और सेट होने दें, उसके बाद ही पीसेस कट करें। ओवरनाइट हो चुकी है, हमने barfi को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। देखिए कितने बढ़िया से सेट हुई है। आइए पीस कट करके दिखाते हैं। आप जैसा चाहें वैसा पीस कट कर सकते हैं, छोटे साइज में, बड़े साइज में, जैसा आपको अच्छा लगे। देखिए कितनी बढ़िया, कितनी सॉफ्ट barfi बनके तैयार हुई है। पीस भी हमने कट कर लिए हैं। आइए आपको एक पीस निकाल के दिखाते हैं। देखिए कितने बढ़िया से lauki ki barfi बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, इस दिवाली आप lauki ki barfi बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.